कल Asia Cup में भारत-पाकिस्तान का मैच होने वाला है। हाई वोल्टेज मैच के लिए तैयार हैं ना आप? नमस्ते, मैं राशिद। श्रीलंका के कैंडी में भारत-पाकिस्तान का मैच होने वाला है। हालांकि कैंडी में बारिश के पूरे आसार हैं और जो श्रीलंका का मौसम विभाग है उसने 90 से तिरानवे फीसदी बारिश का अनुमान जताया है, लेकिन फिर भी भारतीय टीम ने अपनी तैयारी पूरी की है, भरपूर की है, मजबूत की है। तो एक तरफ बाबर आजम की कैप्टनसी में पाकिस्तान के प्लेइंग 11 है, वहीं रोहित शर्मा की कैप्टनसी में मैन इन ब्लू भी तैयार हैं। अब सवाल यह है कि मजबूती के मामले में और कमजोरी के मामले में किसका किसका वीक पॉइंट क्या है और किसके पास बल्लेबाजी, गेंदबाजी, फील्डिंग, विकेट कीपिंग में स्ट्रेंथ क्या है, यह जानने की जरूरत है। हालांकि सन उन्नीस सौ चौरासी में यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात से Asia Cup की शुरुआत हुई, तब से लेकर के अभी तक भारत ने सबसे ज्यादा बार Asia Cup टूर्नामेंट जीता है और उसके बाद फिर नंबर आ जाता है श्रीलंका का। हालांकि उन्नीस सौ चौरासी में तब राउंड रॉबिन लीग के आधार पर नतीजे हुआ करते थे। सिर्फ तीन टीम थी, इंडिया, पाकिस्तान और श्रीलंका। उन्नीस सौ चौरासी में जब पहला टूर्नामेंट भारत ने जीता था। लेकिन अब क्या होने वाला है इस पहले मैच में? हालांकि आगे संभावना यह है कि भारत-पाकिस्तान का दो से तीन मैच तो Asia Cup में आप देखने वाले हैं, लेकिन वर्ल्ड कप का जो कर्टन रेजर जो मैच कहा जा रहा है, इसमें क्या-क्या होने वाला है और दोनों टीमों की खासियत क्या है, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। हालांकि हाई वोल्टेज मुकाबले में भारत की 140 करोड़ हिंदुस्तानियों की नजर आकर के टिकती है विराट कोहली पर। विराट कोहली पाकिस्तान के खिलाफ अच्छा प्रदर्शन करते हैं, उनका रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, ये हम सभी जानते हैं। लेकिन उधर पाकिस्तान में कैप्टन बाबर आजम और इफ्तिखार अहमद की शतकीय पारियों और दोनों के बीच पांचवें विकेट की जो पहाड़ जैसी साझेदारी हुई, इसकी वजह से नेपाल को पहले लीग मुकाबले में हरा चुका है पाकिस्तान। दमदार प्रदर्शन किया, नेपाल को दो सौ अड़तीस रन से हरा दिया। लेकिन ये और उसके बाद बाबर आजम ने यह भी कहा कि ये, ये जो गेम है भारत के खिलाफ हमें आत्मविश्वास जगाएगा। पहले आप भारत की हम बात कर लेते हैं। भारत का बैटिंग ऑर्डर जबरदस्त है। विराट कोहली, रोहित शर्मा, शुभमन गिल का अनुभव है। श्रेयस अय्यर और केएल राहुल मिडिल ऑर्डर की रीढ़ कहे जाते हैं और लोअर ऑर्डर में हार्दिक पांड्या और रविंद्र जडेजा बल्लेबाजी को बहुत गहरा बनाते हैं। भारत के पास में कंट्रोल्ड अग्रेशन है, यानी अगर आक्रामकता है तो वो भी बहुत कंट्रोल्ड वे में है। 2019 वर्ल्ड कप के बाद आ, सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले शार्दुल ठाकुर भी भारतीय टीम का हिस्सा हैं। कुलदीप यादव से भारत को आ, की फिरकी बहुत ज्यादा मजबूत होती है। लेकिन जहां तक चुनौती का सवाल है ना, जो चोटिल खिलाड़ी हैं, जो इंजर्ड प्लेयर्स हैं, उनका फॉर्म में आना बेहद जरूरी है। और जो टेलेंडर्स हैं, यानी जो पुछल्ले बल्लेबाज कहे जाते हैं, वो भी भारत की बहुत बड़ी चुनौती है। आप नंबर सिक्स के नीचे आप ले लीजिए, नंबर सिक्स के बाद रविंद्र जडेजा पर तो भरोसा होता है, लेकिन कुलदीप पर नहीं, बुमराह पर नहीं, शमी पर नहीं और सिराज अगर दहाई का आंकड़ा भी पार कर लें, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। और भारत के संभावित इलेवन में मेरे हिसाब से रोहित शर्मा कैप्टन होंगे, शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, के राहुल विकेट कीपर ऑब्वियस है, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी या शार्दुल ठाकुर में से कोई एक, मोहम्मद सिराज और कुलदीप यादव। अब पाकिस्तानी टीम की बात, बाबर आजम की वजह से टॉप ऑर्डर बेहद मजबूत है, चार ऑलराउंडर्स यूटिलिटी प्लेयर्स हैं, मध्यक्रम कमजोर है और फील्डिंग खराब है। यही पाकिस्तान को लेकर के अगर एक वाक्य में मैं कहूं, लेकिन हाँ इतना जरूर जरूर है कि ओपनर्स इमामुल हक और फखर जमा, इन दोनों की बल्लेबाजी पर ही हमारी नजरें टिकी होंगी। लेकिन हाँ हारिस रऊफ जो जिनका गेंदबाजी आक्रमण बहुत आक्रामक है, जो गुड लेंथ पर गेंद डालते हैं, जिनके पास पेस है यानी स्पीड है और यॉर्कर लेंथ में बहुत ज्यादा बिलीव करते हैं हारिस रऊफ। और इसके अलावा शाहीन शाह अफरीदी भी उनका साथ देंगे, यानी दोनों टीमें बैलेंस हैं, मुकाबला जबरदस्त होगा, बस बारिश खलल ना डाले। नमस्ते।